स्टूडेंट, इस वीडियो पे आपको मैं बताने वाला हूं सुमित्रानंदन पंत जी का जीवन परिचय। कैसे बोर्ड एग्जाम में लिखना है इस जीवन परिचय को, बहुत ही आसान भाषा में एकदम कम समय में आपको ये जीवन परिचय कंप्लीट तरीके से मैं कराने वाला हूं। तो सबसे पहले देखिए, यहाँ पर आपको जान लेना चाहिए कि जो सुमित्रानंदन पंत है इनको प्रकृति के सुकुमार कवि कहा जाता है। तो लिखेंगे हम लोग कि प्रकृति के सुकुमार कवि सुमित्रानंदन पंत जी का जन्म सन उन्नीस सौ ईस्वी को कब हुआ था, तो उन्नीस सौ ईस्वी, इसको हाईलाइट कर लीजिएगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, को अल्मोड़ा के निकट कौसानी नामक ग्राम में हुआ था। तो कहां पर हुआ था? अल्मोड़ा के निकट कौसानी नामक ग्राम में। तो ये आपका हो गया इनका जन्म का समय और जन्म स्थान। इसके बाद देखिए, इनकी माता का नाम सरस्वती देवी था और पिता का नाम पंडित गंगादत्त पंत था। तो ये माता और पिता का नाम भी याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। सरस्वती देवी माता का नाम और पिता का नाम पंडित गंगादत्त पंत, ठीक है। इसके बाद देखिए लिखना है इनकी प्रारंभिक शिक्षा गांव की पाठशाला में हुई, ठीक है, गांव में ही इनकी प्रारंभिक शिक्षा हुई थी। इसके पश्चात म्यूर सेंट्रल कॉलेज में प्रवेश लिया था इन्होंने, और परंतु गांधी जी के आह्वान पर कॉलेज छोड़ दिया था। मतलब कि गांधी जी ने बुलाया इनको तो इन्होंने कॉलेज छोड़ दिया, क्योंकि उस समय स्वतंत्रता संग्राम की जो लड़ाई है वो चल रही थी, ठीक है ना। तो इसके बाद यहाँ पर लिखेंगे कि इन्होंने स्वाध्याय से ही स्वाध्याय से अधिक से अधिक भाषाओं का अध्ययन किया। साहित्य सेवा करते हुए पंत जी का निधन सन उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में हो गया। तो इनका इतना जो है आपको शॉर्ट में जीवन परिचय लिख देना है। अब बात करते हैं इनका साहित्यिक परिचय कैसे लिखना है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में आपका इनका साहित्यिक परिचय परिचय के साथ साथ रचनाएं भी पूछी जाती हैं। तो जीवन परिचय तो आप इतना लिखेंगे जो कि मैंने आपको पूरा बता दिया। साहित्यिक परिचय में देखिए कैसे क्या चीजें बताना है, तो लिखेंगे हम लोग हेडिंग डालेंगे साहित्यिक परिचय, ठीक है। इसको बाकी का याद कर लीजिएगा। उन्नीस सौ ईस्वी में जन्म हुआ था अल्मोड़ा अल्मोड़ा के निकट कौसानी ग्राम में। सरस्वती देवी माता का नाम था, पिता का नाम गंगा दत्त पंत था, ठीक है। और इसके बाद साहित्यिक परिचय देखिए लिखेंगे कि कवि सुमित्रानंदन पंत सात वर्ष की अल्पायु से ही कविताओं की रचना करने लगे थे। कब से? सात वर्ष की जब थे, है ना। अब इसके बाद देखिए इन्होंने रूपाभा पत्रिका का संपादन किया। तत्पश्चात यानी उसके बाद पंत जी का परिचय अरविंद घोष से हुआ और उनसे प्रभावित होकर अनेक रचनाएं की, ठीक है। और 1961 में पद्म भूषण सम्मान मिला और कला और बूढ़ा चांद पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। तो इनका परिचय साहित्यिक में इतना, साहित्य में इतना ही परिचय है, आपको ऐसे बता देना है, क्योंकि ये जो है प्रकृति से संबंधित ज़्यादातर रचनाएं करते थे, प्रकृति की सौंदर्यता से रिलेटेड, इसलिए इनको प्रकृति का सुकुमार कवि माना जाता है या कहा जाता है, ठीक है। तो ऐसा कर देना है। अब आपका ये पूरा हो गया साहित्यिक परिचय, इतना लिखेंगे तो आपको पूरा नंबर मिल जाएगा। बात करते हैं इनकी कृतियां कैसे लिखनी है। देखिए कृतियों में आपको जान लेना चाहिए इसके बाद लिखेंगे यहाँ पर स्टूडेंट कि इनकी छायावादी कविताएं अत्यंत कोमल एवं मृदुल भावों की को अभिव्यक्त करती हैं और इन्हीं कारणों से पंत जी को प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है। देखिए याद कर लीजिए आप लोग, जो सुमित्रानंदन पंत हैं ये प्रकृति के सुकुमार कवि माने जाते हैं, प्रकृति के सुकुमार कवि, ठीक है ना। तो ऐसे कर देना है। अब बात करते हैं रचनाओं की। रचनाओं में जैसे पल्लव हो गया, गुंजन हो गया, लोकायतन हो गया, वीणा हो गया, ग्रंथि हो गया, इनकी ये प्रमुख कृतियां हैं। तो ऐसे करके अगर आप पूरा जीवन परिचय लिख के आएंगे तो बोर्ड एग्जाम में आपको पांच नंबर आराम से मिल जाएगा, अगर पांच नंबर में आपका आता है, और अगर तीन नंबर में आता है तो तीन नंबर आपको आराम से मिल जाएगा। तो ऐसे करके लिखना आपको बोर्ड एग्जाम में पूरा सुमित्रानंदन पंत जी का जीवन परिचय, और जो उसमें हाईलाइटेड पार्ट है उनको जरूर से जरूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि हाईलाइटेड पार्ट का ही आपको नंबर अच्छे तरीके से दिया जाता है, तो वो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे बोर्ड एग्जाम में आपको लिख के आना। बाकी आपको और भी जो अदर टॉपिक हैं उन पर भी जीवन परिचय मैं बहुत ही जल्द आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ताकि आपका जो बोर्ड एग्जाम में हिंदी का जो पेपर है आप उसमें अच्छे से अंक स्कोर कर पाएं। तो इन चीज़ों को आप लोग अच्छे से जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।